सद्गुरू, किसी गुरू और उसके शिश्य के बीच का रिष्टा कैसा होता है? क्या गुरू, एक ताना शाह की तरह, माता पिता की तरह, या एक मित्र जैसा होता है? यह सबसे अजीब सवाल है, जो आप पूछ सकते हैं. मैं दोस्त बनने को तैयार हूँ, पर मैं वाकई नहीं हूँ. अगर मैं दोस्त बन जाओं, तो यह मेरे लिए अच्छा होगा, पर आपके लिए बिलकुल भी नहीं. क्योंकि दोस्त कौन होता है, जिसके साथ रहकर आपकी सीमाएं मजबूत होती है, आपको आराम मिलता है, और आपका एहंकार मजबूत होता है. क्या आप ऐसे व्यक्ति से दोस्ती करेंगे, जो आपका एहंकार तोड़े, आप नहीं करेंगे. जो आपके एहंकार को सहरा देता है, उसे मजबूत बनाता है, उसी को आप दोस्त के रूप में चुनेंगे, तो दोस्त बिल्कुल नहीं, आप जानी चुके होंगे. माता पिता, मैं अपने और आपके माता पिता का समान करता हूँ, पर वो कुछ अग्यानता और मजबूरियों से माता-पिता बने थे, ज्यादतर लोगों को पता ही नहीं था कि वो क्या कर रहे हैं, दस, बारा वर्ष की उम्र में आप बिल्कुल ठीक थे, चौदा, पंद्रा, सोला की उम्र में आपके शरीर में दूसरी तरह के रसायनों ने जहर खोल दिया, अचानक आपकी नजर किसी महिला पर पड़ी, और कुछ होने लगा, आपने किसी पुरुष को देखा, और कुछ होने लगा, पिछले ही साल वो बिल्कुल ठीक थे, पर अब अचानक आपको, वो बिल्कुल अलग दिखने लगे, किसी तरह, आपके अंदर ऐसा जहर पहला, एक खास तरह से दिखने लगा, जब हॉर्मोन्स का कब्ज़ा खत्म हो जाता है, तब आपको लोग फिर से नॉर्मल दिखते हैं, चाहे पुरुष हो या महिला, सभी नॉर्मल दिखते हैं, जब हॉर्मोन हावी थे, तब वो आग की तरह दिखते थे, हॉर्मोन ज़ावी थे, वो धोका नहीं था, वो सच था, वो बिल्कुल सच था, है ना, तो माता पिता, आम तोर पर अपने बच्चों के माध्यम से वो काम करने की कोशिश करते हैं, जो वो खुद नहीं कर पाए, समाने तोर पर हमेशा नहीं, उन में से कुछ यहाँ हैं, हम ये देखते रहते हैं, हमारे स्कूल के शिक्षक, जो स्कूल चलाते हैं, वो मेरे पास आकर कहते हैं, क्योंकि हमने माता-पिता को साफ बता दिया है, कि आपका बच्चा ईशा होम स्कूल में होगा, तो हम रिपोर्ट कार्ड नहीं देंगे, हम रिपोर्ट कार्ड देकर ये नहीं कहने जा रहें, कि आपका बच्चा किसी और के बच्चे से बहतर है, यहां सब कुछ किया जा रहा है, ताकि बच्चे फूल के तरहे खेल उठें, बहुत सी चीजें, कई चीजें की जा रही हैं, जो दुनिया के बहुत ही कम स्कूल कर सकते हैं, पर हाला कि वो जानते हैं कि यह अच्छा है, बच्चे अच्छे से विक्सित हो रहे हैं वो शारियरेक और मांसेक रूप से अपनी उम्र से भी ज्यादा मचौर होने लगे हैं जिससे डर लगता है पर सब ठीक है लेकिन जब वो छुटियों में घर जाते हैं तब पडोसी के बच्चे कहते हैं हमें 90% मिले तुम्हें कितने मिले यहां के बच्चे परसंड नहीं जानते वो कहते हैं क्या परसंड हमें परसंड नहीं मिलते तो माता पिता को अजीब लगता है मेरे बच्चे को बहतर परसंड नहीं मिले तो वो परिशान होकर हमारे पास आते हैं और कहते हैं, नहीं, पसंट होने चाहिए, मेरा बच्चा और अच्छा कर सकता है, अगर वो दूसरे स्कूल में जाएगा, तो उसे सौ में से सौ मिलेंगे. फिर मैंने कहा कि अगली बार कोई ऐसा कहे, तो उनसे कहें, पहले अपने रिपोर्ट कार्ट दिखाएं. सबी माता-पिता अपनी माकशीट लाएं, देखते हैं उन्हें कितने मिले थे, हम कहेंगे कि ये वन्ष का असर है. अगर आपके बच्चे को 90 की बजाए 20 मिले, तो ये आपके वन्ष की समस्या है. तो एक या दो माबाप को ये जवाब मिलेगा, तो बात फैलेगी कि वो आपके भी रिपोर्ट कार्ड मांग रहे हैं. रहने दो, बच्चों के परसंट मत पूछो. तो माता-पिता तो बिलकुल नहीं. तानशा, मुझे लगता है कि मैं इसमें फिट होता हूँ. एक तानशा, यानि, आम तोर पर आप सोचते हैं कि तानशा, हिटलर, स्टालीन, या मुस्योलिनी जैसे होते हैं. नहीं, उनका किसी चीज़ पर कंट्रोल नहीं था. हमेशा उनके आस-पास कुछ गड़बढ रहती थी. वो हिन्सक तरीकों से कंट्रोल करना चाहते थे, पर उनका कभी किसी चीज़ पर कंट्रोल नहीं था. उनके आस-पास हमेशा सब विखरता रहता था. पर मुझे लगता है कि मैं इस लेबल में उनसे ज्यादा फिट बैटता हूँ. क्योंकि ये, जब आद जीवन की हो, तो आपकी बातों, विचारों और कामों से कोई फर्क नहीं पड़ता. जो मैं कहूंगा, वही होगा. अगर बात बुनियादी जीवन की हो, तो मैं तानाशा हूँ, क्योंकि मैं किसी की नहीं सुनता. जीवन की सरल चीजें हो, तो मैं बच्चों की बातें भी आदर से सुनता हूँ. पर जीवन के कुछ पहलूओं की बात हो तो भगवान भी आ जाएं तो मैं उनकी भी नहीं सुनूँगा क्योंकि मैं उनसे भी बहतर जानता हूँ ये बिलकुल एहंकारी बेवकूफ माइक टाइसन जैसा लगता है पर मैं क्या कर सकता हूँ ये सच है तो जब बुनियादी जीवन की बात हो तो मैं एक ताना शाह हूँ कोई सवाल ही नहीं है कोई दोराय नहीं है आप शास्त्रों की बात करेंगे तो मैं खारिच कर दूँगा आप पंडितों को लाएंगे मैं उन्हें खारिच कर दूँगा आप किसी को भी मेरे पास लाएं बुद्ध को उनकी कबर से जगा कर लाएं अगर वो मुझ से सहमत नहीं होंगे तो मैं खारिच कर दूँगा तो जीवन के मामले में मैं एक तानशा हूँ मुझे लगता है कि मेरे लिए वही लेबल ठीक है कि अब खुशे?